स्वागत है आपका Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे और आज हम लोग देखने जा रहे हैं tips and tricks for the RIMC December 2024 exam. ठीक है, तो दिसंबर 2024 एग्जाम से रिलेटेड क्या टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बताने वाला हूँ वो आज आप इस वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो के एंड तक ज़रूर ब-, बने रहिएगा, ये इस एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि तीन पेपर्स हैं, ठीक है, मैथ, इंग्लिश, सॉरी जीके और इंग्लिश। ठीक है, मैं आपको ये सारी चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि टाइमिंग्स आपको मालूम होनी चाहिए। इसी ऑर्डर में ये पेपर होते हैं। आपका जो मैथ्स का पेपर है वो साढ़े नौ से ग्यारह जा, जाता है, ग्यारह से बारह का ब्रेक, बारह से एक आपका जाता है जीके का पेपर, एंड then बीच में ब्रेक मिलता है आपको डेढ़ घंटे का, और फिर ढाई से साढ़े चार। ठीक है, तो किसी भी टिप्स या ट्रिक्स को जानने से पहले आपको अपने एग्ज़ाम के टाइमिंग्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ओके, क्योंकि आपको मैथ्स का पेपर डेढ़ घंटे में पूरा करना है, जीके का पेपर के लिए एक घंटा मिलता है और इंग्लिश के पेपर के लिए पूरे दो घंटे मिलते हैं, और बीच में गैप आप देख सकते हैं। ठीक है, तो मेरी पहली, पहली टिप्स आपसे ये है कि आप ज़रूर इस रियल टाइम सिनेरियो के हिसाब से ही मॉक पेपर सॉल्व करें। ओके, मैं चाहता हूँ कि आप अगर आपको, आप स्कूल गोइंग स्टूडेंट है, आपको अगर संडे मिल रहा है तो संडे मॉर्निंग साढ़े नौ से ग्यारह ही मैथ्स करें, बारह से एक जीके और इंग्लिश को ढाई से साढ़े चार करें, ताकि जब आप रियल एग्ज़ाम दें तो आप इस टाइमिंग के साथ सेट हो जाएं। ठीक है, चलिए अब सब्जेक्ट वाइज मैं आपको बता दूं। देखिए, सबसे पहले अगर आप जानना चाहते हैं मैथ्स के बारे में तो मैथ्स के जब आप इंस्ट्रक्शंस देखते हैं ना, तो यहीं से बहुत सारी इंपॉर्टेंट टिप्स निकल के आ जाती हैं। सबसे पहला जो सबसे इम्पॉर्टेंट, अ, अ, रहता है बच्चों के लिए वो रहता है you have to attempt all thirty questions. Okay, आपको याद होगा कि जब बीच में RIMC olympiad based questions पूछ रहा था, उस वक्त भी सा-, बहुत सारे बच्चों ने उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया। ठीक है, तो वो वही बच्चे थे जिन्होंने सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे। ओके, तो अटेम्प्ट करना इसलिए इंपॉर्टेंट होता है। Okay, so you have to attempt all thirty question. This is the first tip कि आपको सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। बस दिमाग में ये सेट कर लो कि मैं आज लड़ना है मुझे, आज मैं इस क्वेश्चन पेपर को हरा के आऊँगा। ये नहीं होना चाहिए कि आप बाहर आए और आप, आप अपने पेरेंट्स से कह रहे हो कि मेरे ना दो क्वेश्चन छूट गए। इसका मतलब है कि आप हार के आए हो। ओके, तो तैयारी आपकी होनी चाहिए अच्छे से। ठीक है, आपके हथियार तैयार हो जाने चाहिए। मतलब मैं पेन्स की बात कर रहा हूँ, कंस्ट्रक्शन बॉक्स एंड ऑल, इसके बारे में भी बात करूंगा मैं। तो you have to attempt all thirty questions, write your answer separately on the answer sheet. ये तो ठीक है, हमें मालूम ही है, but the first tip is that you have to attempt all thirty questions. उसके अलावा आपको मालूम होना चाहिए कि पार्ट ए में बीस क्वेश्चंस होते हैं और हर एक सवाल पाँच नंबर का है, और पार्ट बी में दस क्वेश्चंस होते हैं और हर एक सवाल दस नंबर का है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आपको ये लगेगा कि पार्ट ए में कुछ इजी क्वेश्चंस आते होंगे जो कम टाइम कंज्यूम करते होंगे, क्योंकि टाइम तो आपको सिर्फ डेढ़ घंटा है।
लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि पार्ट ए के हमने ये एनालाइज किया है कि पार्ट ए के जब क्वेश्चंस बच्चे करते हैं तो वो उतना ही समय ले रहे हैं पार्ट ए के क्वेश्चंस को करने में जितना पार्ट बी के क्वेश्चंस को करने में वो समय लेते हैं। इसका मतलब यह है कि आप सबसे पहले पार्ट बी के क्वेश्चंस करें। अगर आप पार्ट बी के 10 क्वेश्चंस कर लेते हैं तो आपको सीधा 100 मार्क्स मिल जाएंगे, रादर देन तब तक आप पार्ट ए के 10 क्वेश्चंस करोगे तो आपको सिर्फ 50 मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पर डबल का डिफरेंस है। सो, क्या स्ट्रैटेजी रहेगी आप लोगों की, आप पार्ट बी पहले करेंगे और अगर आपको 10 के 10 क्वेश्चंस नहीं आते कोई बात नहीं, फिर भी अगर आपको 5-6 क्वेश्चंस आते हैं तो वो आप पार्ट बी के पहले करेंगे और फिर आप पार्ट ए में आएंगे। ओके, और ऐसे भी नहीं कि आप डायरेक्टली कर रहे हैं क्वेश्चंस नंबरिंग वाइज, आप स्कैन करें, जो क्वेश्चन आपको ईजी लगता है उसको आप पहले करें। ठीक है, आप ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन से भी स्टार्ट कर सकते हैं, नंबरिंग प्रॉपर डालिएगा, पार्ट ऊपर लिख लीजिएगा कि पार्ट बी है एंड क्वेश्चन नंबर 29 आप पहले कर रहे हैं। ठीक है, उसके अलावा मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि देखिए एक एक लाइन छोड़कर, वैसे कहीं पर कहीं पर आपको रूल्ड मिलेगी, कहीं पर आपको अनरूल्ड मिलेगी, क्लैरिटी होनी चाहिए हर एक स्टेप में। ओके, और ज़्यादा कट मत करिएगा चीज़ों को। ओके, और कट करिएगा तो प्रॉपरली, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक गलत लिख दिया तो मैं इसको ऐसे स्ट्राइक ऑफ करूँगा, ऐसे नहीं कि मैं इसको ऐसे कट करूँ। जितनी ज़्यादा सफाई आपके कुछ आंसर शीट में रहेगी उतने ज़्यादा चांसेस हैं आपको अच्छे नंबर मिलने के। ओके, क्योंकि एज अ टीचर जब हम भी इवैल्यूएट करते हैं, साफ़ सुथरी कोई कॉपी देखने को मिलती है तो डेफिनेटली ज़्यादा नंबर उन बच्चे को मिल जाते हैं ऑटोमेटिकली। ओके, तो वो चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। उसके अलावा आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि ये कैलकुलेटर का यूज़ नहीं है, पाई की वैल्यू 22/7 रखेंगे आप और क्वेश्चन पेपर आप आ, अपने साथ ले जाते हैं। ये मैथ्स का के क्वेश्चन पेपर की मैंने बात करी। उसके अलावा मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि आपके जो वेपन्स हैं, वेपन्स का मतलब क्या है, आपकी जो जो पेन्स हैं आपके, एक तो आपको ये मालूम होना चाहिए, इसमें तो मेंशन नहीं है, लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि आपको सिर्फ ब्लैक या ब्लू बॉल पेन ही अलाउड है अब। ओके, ब्लैक या blue ball pens are only allowed. Okay, तो do remember कि आपका, I hope कि अभी से आपके जो पेन्स है वो सेट हो गए होंगे, कौन सा ले जाना है, तो अभी से वो आप खरीद के रखें। ओके, उसके कम से कम आपके पास दो पेयर होने चाहिए। ओके, ब्लैक हो चाहे वो ब्लू हो, मैं तो प्रीफर करता हूँ कि आप ब्लू से लिखें। आप heading part A part B black से डाल सकते हैं, ब्लैक बॉल पेन से डाल सकते हैं, लेकिन जो क्वेश्चंस हैं आंसर वन आंसर टू आप वो ब्लू पेन से करें। ब्लू पेन मैं रिकमेंड करूंगा आपको। ठीक है, दूसरी चीज़, कंस्ट्रक्शन के लिए आपको कंपास चाहिए, आपको स्केल चाहिए, तो एक ज्योमेट्री बॉक्स आपका अभी से तैयार हो जाना चाहिए। लास्ट मोमेंट में ऐसा नहीं कि आप ज्योमेट्री बॉक्स ले रहे हो फिर उस दिन आप फर्स्ट टाइम उसको यूज़ कर रहे हो। ठीक है, तो आप पहले ही क्वेश्चंस कर लेना ज्योमेट्री के, ताकि आप यूज टू हो जाओ अपने ज्योमेट्री बॉक्स से भी। ठीक है, तो ये तो मैथ्स से रिलेटेड है, और मैं फिर से कह रहा हूँ माइंडसेट, मैथ्स का पेपर ये जो बच्चों का छूटता है एट the end, तो मैं फिर से बोल रहा हूँ माइंडसेट ये बना के जाना कि मुझे आज इस मैथ्स के पेपर की पिटाई करनी है, मुझे इससे जीतना है, मुझे इससे आगे रहना है। ये सोचना कि अच्छा वन एंड हाफ आवर का पेपर है, मैं इसको वन आवर फिफ्टीन मिनट्स में ही पूरा कर दूंगा। ओके, तो अगर ये माइंडसेट रहेगा तो आप ज़रूर करेंगे। हम देखते हैं ऑफलाइन में हमारे यहाँ बच्चे करते हैं तो आप भी कर सकते हैं। चलिए आते हैं अब जीके के पेपर में पहले आते हैं। जीके का पेपर फिर होता है आपका एक घंटे का, एक घंटे का ब्रेक मिलता है। देखिए जीके के पेपर में कोई ऐसा स्ट्रैटेजी नहीं है, बस कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एक तो आपको ये ध्यान रखना है कि you have to attempt all questions, सारे क्वेश्चंस आप, आप अटेम्प्ट करेंगे क्योंकि there is no negative marking. दूसरी चीज़ ये है कि ओवर राइटिंग ना करें, ड्वेल आंसर्स ना करें, क्योंकि आपको उसके लिए मार्क्स नहीं मिलेंगे। मैं आपको बता दूं, अगर चार ऑप्शन हैं ऐसे ए बी सी डी, अगर आपने ए को टिक मार दिया तो मार दिया बस, फिर ये मत सोचना कि यार बी भी सही लगता है तो दोनों में टिक मारता हूँ, ठीक है। तो उस, उस केस में you will not fetch any marks, do remember. और टिक अच्छे से मारिएगा, ऐसे नहीं कि ऑप्शंस करीब करीब हैं, ए है बी है सी है डी है, तो ए ऑप्शन जैसे फॉर एग्जांपल मुंबई है, ऐसे नहीं कि आप मुंबई के बाद में टिक मार रहे हो ऐसे, अब वो समझ में नहीं आ रहा कि आपने मुंबई के लिए टिक मारा है या बी के लिए टिक मारा है। ओके, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है, आप यहाँ टिक मारे, ओके, जहाँ पर अल्फ़ाबेट्स हैं आप वहाँ टिक मारे, ऑप्शन के बाद टिक ना मारे ताकि क्लैरिटी आए। Okay, and all questions to be answered on the question paper, ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि जीके का क्वेश्चन पेपर आपको वापस नहीं मिलता है, जीके के पेपर में ही आप टिक मारते हैं सारे आंसर्स में, टिक द करेक्ट आंसर्स, सही उत्तर को आप टिक द्वारा दर्शाएं, ये साफ साफ क्वेश्चन पेपर में लिखा रहता है। ओके, तो क्या बताया मैंने, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। देखिए एक घंटे का पेपर है, मैं ये चाहता हूँ कि जब एक घंटे का आपको ब्रेक मिले बारह से एक, उस वक्त आप अपने जीके के नोट्स ले जाओ ताकि आप रिवाइज कर लो, ठीक है। वो बीच में एक घंटा आपने वेस्ट नहीं करना है, जस्ट रिवाइज इट एंड उसके बाद आप जीके का पेपर करें। और डेफिनेटली uh, ये इस बात का ध्यान रखें कि you have to attempt all the seventy five questions, कोई ऐसा क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। वैसे छूटता छूटता नहीं है, ये तो सबसे ईजी वाला पार्ट है। अच्छा, इंग्लिश में क्या स्ट्रैटेजी रहती है सर? इंग्लिश में भी बच्चों का पेपर बहुत छूटता है, टाइम सबसे ज़्यादा इंग्लिश में मिलता है बच्चों को, दो घंटे का टाइम बच्चों को इंग्लिश में मिलता है, लेकिन सबसे ज़्यादा ये पेपर बच्चों का छूटता है। होता क्या है ना, देखिए आपने मैथ्स का पेपर दे दिया शुरू शुरू में जोश के साथ, फिर आपने जीके दे दिया, शाम तक बच्चा थक जाता है, ठीक है। अब ये पेपर आपका जो शुरू होने वाला है ये दो से सॉरी ढाई से साढ़े चार चलेगा। तो देखिए एक तो माइंड सेट आपका प्रॉपर होना चाहिए। मैं खाने पीने के भी बात करूंगा कि बीच में ब्रेक में ज़्यादा हैवी फूड मत खाइएगा, ओके, ताकि आपकी एनर्जी उस फूड को डाइजेस्ट करने में ना लगे, आपकी एनर्जी यहाँ लगे, ओके। अगर आप ज़्यादा हैवी खाना खाएंगे तो फिर आपको नींद आएगी। तो याद रखना कि क्योंकि ये लास्ट स्टेप है आपके इस पूरे एग्ज़ाम का, ओके, RIMC exam का, this is the last step जो कि आपका इंग्लिश का पेपर है, ठीक है। तो इसमें भी पूरी एनर्जी आपके पास होनी चाहिए। इसमें क्या आपके आपके लिए क्या इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट टिप्स रहेगी वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले क्या है कि read all the questions thoroughly before answering, ये तो पता ही इंस्ट्रक्शंस में दिया है। The question paper can be retain by the candidate post exam, question paper आपको मिल जाएगा। लेकिन लेकिन अभी जो तीन सेक्शंस हैं, पहला reading section, writing section, grammar section, इस ऑर्डर में रहता है। हम उल्टा चलते हैं, उल्टा।
We go in the reverse order. Why we go in the reverse order, ध्यान दीजिएगा, बच्चों का पेपर क्यों छूटता है, क्योंकि पहले रीडिंग सेक्शन करते हैं और मेजॉरिटी बच्चे रीडिंग में अच्छे नहीं होते हैं, तो वो रीड करेंगे, उसको इंटरप्रेट करेंगे, उनको समय लगेगा, क्वेश्चन पढ़ेंगे, दोबारा रिफर करेंगे पैसेज को या पोएम को, उनको समय लगेगा, काफ़ी टाइम कंज्यूम करेंगे वो रीडिंग सेक्शन में। And then comes to writing section में भी बैक टू बैक आपको लेटर राइटिंग लिखना है, प्रेसी राइटिंग है, समरी है, पैराग्राफ राइटिंग है, बैक टू बैक लिखना पड़ता है, स्टोरी है कोई, ओके, तो उसमें भी ब-, ब-, बच्चे का टाइम कंज्यूम होता है। तो आप सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले आप ग्रामर सेक्शन करें, क्योंकि grammar section to the point होता है, आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो ठीक है। और कुछ ग्रामर, अ, पोर्शन में आपको चार ऑप्शंस भी दिए जाते हैं, ओके। तो सबसे पहले आप ग्रामर पोर्शन जब जल्द से जल्द खत्म करें, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन ग्रामर पोर्शन का आपको देखने को मिलता है, ठीक है। कभी-कभी ग्रामर को थोड़ा सा कम, राइटिंग सेक्शन को थोड़ा सा ज़्यादा दे देते हैं, लेकिन मोर ओवर सेम आपको देखने को मिलेगा कि ग्रामर सेक्शन और राइटिंग सेक्शन का वेटेज बराबर है। तो पहले आप ग्रामर सेक्शन करें, हम रिवर्स ऑर्डर में जा रहे हैं। ग्रामर सेक्शन करने के बाद कम समय में आप जल्दी कर लेंगे उसे, ओके, कम समय में कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद आप राइटिंग सेक्शन में आइए, राइटिंग सेक्शन को भी आप जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करें, और जब लास्ट में टाइम बचे फिर आप रीडिंग सेक्शन करें। लेकिन माइंड में ये ध्यान रखना है कि I have to complete each and every question, okay. जो बच्चे ने हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है वही बच्चा क्वालिफाई हुआ है RIMC के एग्जाम में। मैं, मैं फिर से इस बात को रिपीट कर रहा हूँ, इसमें भी आपका वही माइंडसेट होना चाहिए मैथ्स वाला कि I have to do all the questions, okay, ठीक है। सो I hope कि आपको, अ, ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स वाला वीडियो है अच्छा लगा होगा। मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि इंग्लिश में हैंड राइटिंग बहुत मैटर करती है, ठीक है। क्लीन लिखें, ओके, क्लीन एंड क्लियर आपका, आपकी आंसर शीट होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपकी अच्छी हैंड राइटिंग है तो सोने में सुहागा है, आप हैंड राइटिंग के ऊपर भी थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं। और स्पीड यहाँ पर काफ़ी मैटर करती है, ठीक है, क्योंकि दो घंटे का पेपर है, क्योंकि थोड़ा सा, अ, ह्यूज पेपर रहता है इंग्लिश का खासकर, क्योंकि उसमें आपका राइटिंग सेक्शन है, रीडिंग सेक्शन है, ओके। तो आपको ध्यान रखना है कि टाइम से पहले उस पेपर को ख़त्म करना है, उस माइंडसेट के साथ जाओगे तो हो जाएगा, ठीक है। और उससे पहले तो मैंने बच्चों को बताया कि आप लास्ट मोमेंट में कैसे तैयारी करोगे, वो लास्ट मोमेंट वाला वीडियो I hope आपने देखा हो, नहीं तो आप ज़रूर हमारे वीडियो सेक्शन में जाइएगा, लाइव सेक्शन में जाएंगे, सॉरी वीडियो सेक्शन में जाएंगे, you will get that video also कि लास्ट मोमेंट आपको कैसे तैयारी करनी है। मॉक पेपर्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लास्ट मोमेंट है, ओके। सो I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन लगा होगा। इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, हिट the bell icon और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। That's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय।